Hello everyone, welcome to my YouTube channel. हिमाचल प्रदेश में पिछले पाँच छः महीनों से Class 3 की सारी भर्तियाँ रुकी हुई हैं। फिर चाहे वो पेंडिंग रिजल्ट हो, पेंडिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो, पेंडिंग ज्वाइनिंग हो, या लास्ट टाइम जो एच पी एस एस सी ने एडवर्टाइजमेंट निकाली थी जिसमें बहुत सारे पोस्ट कोड एडवर्टाइज़ करे थे, तो वो भी पेंडिंग है। उसके अलावा जब एच पी एस एस सी जो है वो भंग हुआ, उससे पहले बहुत सारी वैकेंसी जो था वो ऑलरेडी HPSSC Hamirpur पहुंच चुकी थी, जिनकी फाइलें वापस होकर डिपार्टमेंट, अलग-अलग डिपार्टमेंट जहां से वो वैकेंसीज भेजी गई थी वहां पहुंच गई थी। अब जो है वो नई वैकेंसी जो है वो Himachal Pradesh public service commission Shimla जाना शुरू हो चुकी हैं। लेकिन Class 3 की भर्तियां रुकने का असली कारण क्या है, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो क्या हुआ कि अप्रैल के महीने में जब Himachal Pradesh public service commission Shimla ने सिर्फ एक जो एडवर्टाइजमेंट है कंडक्टर की वो निकाली थी, उसके बाद क्या हुआ कि कैबिनेट में एक डिसीज़न लिया गया जहां पे जो कॉन्ट्रैक्ट पॉलिसी है उसमें बदलाव करने की बात कही गई। और वो बदलाव थे, जो भी कोई पोस्ट रहती है उसके आर एंड पी रूल्स में दो चीज़ें होती हैं, एक तो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड के बारे में मेंशन होता है और एक कॉन्ट्रैक्ट पीरियड के दौरान सैलरी सिस्टम के बारे में मेंशन होता है। तो उसमें सरकार ने कहा कि हम अमेंडमेंट करेंगे और फिर क्या होगा कि सरकार जो है वो टाइमली, टाइम टू टाइम मतलब वहाँ पे नोटिफाई कर पाएगी सैलरी को भी और जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहता है उसके बारे में भी। तो उस चीज़ के लिए देखिए कितना समय लग रहा है, उसकी वजह से Class 3 की सारी भर्तियाँ रुकी हुई हैं। अगर वो चीज़ नहीं हुई होती तो अभी तक जो भी पेंडिंग एडवर्टाइजमेंट थी उन वो सारी आपको देखने को मिल गई होती और अभी सभी लोग जो है वो नई एडवर्टाइजमेंट का वेट कर रहे होते। लेकिन इस टाइम पे अभी पेंडिंग एडवर्टाइजमेंट निकलेंगी, फिर उसके बाद एग्ज़ाम होंगे, उसके बाद ही आपको नई भर्ती देखने को मिलेगी। और इस टाइम पे क्या हुआ है कि अभी सभी रिजल्ट की मांग कर रहे हैं, पेंडिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की मांग कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे अगर मांग करी जाती है कॉन्ट्रैक्ट के रूल्स की कि जल्दी से जल्दी, मतलब इतना समय आप रूल्स के लिए नहीं ले सकते, अगर जल्दी से कॉन्ट्रैक्ट रूल्स आते हैं कि क्या यहाँ पे बदलाव होने वाला है, तो उस हिसाब से क्या होगा कि Class 3 की सारी भर्तियाँ फिर हिमाचल में शुरू हो जाएंगी। क्योंकि अगर यहाँ पे पेंडिंग रिजल्ट आते भी हैं तो मुझे नहीं लगता कि हिमाचल में जो है ज्वाइनिंग फ़िलहाल के लिए दी जाएगी, क्योंकि बात यही निकल के आ रही है कि अभी जो ज्वाइनिंग दी जाएगी वो नए रूल्स के अकॉर्डिंग ही होगी। तो देखने वाली बात होगी कि अगर रिजल्ट आते भी हैं तो क्या कॉन्ट्रैक्ट रूल्स के अकॉर्डिंग वहाँ पे ज्वाइनिंग होगी, क्योंकि अभी रूल्स तो नए बन रहे हैं और जिस टाइम पे पोस्ट एडवर्टाइज हुई थी उस टाइम पे इस तरह के कोई रूल्स नहीं थे। तो ये भी चीज़ देखने वाली होगी। बाकी अभी तो यही निकल के आ रहा है न्यूज़ की बहुत जल्दी ये जो है वो जो भी ये रूल्स हैं तो ये आउट हो सकते हैं। बाकी देखते हैं कि अभी जो कैबिनेट होने वाली है वहाँ से क्या निकल के आता है। बाकी मैंने रीज़न आपको बता दिया, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आते रहते हैं कि नई वैकेंसीज, पेंडिंग वैकेंसीज क्या होगा, क्योंकि कोई भी इसके बारे में बात नहीं कर रहा है, सभी पेंडिंग रिजल्ट वगैरह इस चीज़ के बारे में बात करें, तो मैंने आपको बता दिया।
कि पेंडिंग भर्तियां तभी शुरू होंगी जब ये रूल्स आएंगे। नई भर्तियां की एडवर्टाइजमेंट भी तभी आपको देखने को मिलेगी जब ये रूल्स आएंगे, तब तक कुछ नहीं होने वाला है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।